दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हैं आपके पर यूट्यूब सेनल पर आज अपने बात करने वालेंगी बीए बीए सी बीकॉम एम में में सेम कॉम जो टाइम टेपल हो जारी हो चुका है और आपके जो एक्जाम है कितने तरिक से स्टार्ट होने वाली है समय जो आपके कितने गंटे का होने वाला है कि आपके इतने गंटे के बीच में आपके जो एक्जाम होने वाले हैं कि दो से ढ़ाई गंटे तीन गंटे ठीक है आपको तो टाइम प्रेड़ वर कितना होने वाला है एडमिट काड़ेगे आपके जो कब तक है वो डाउलोड करवा लिए जाएंगे एफ शेल वेपसाइट पर आपके जो एडमिट काड़ेगे कब तक डाल दी जाएंगे कब से आ और भी ज्यादा इंफ्रमेशन हम आपके सामने लाते रहते हैं वीडियो को दोस्तों के साथ जादे-जादा शेयर भी कर दिए ताकि वह भी इस इंफ्रमेशन को देख सकें उससे पहले बतादो आप हमारी वेबसाइट और के पूरे की पूरे इंफ्रमेशन पास सकते हैं लिंक का आपको वीडियो के नेचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा या फिर आप प्रोम पर रॉजर के अंदराने के पार जस्ट आर के ला डोटन भी सर्च कर सकते हैं जैसे आप आर के ला डोटन सर्च करते हैं तो आपको सामने कुछ इस प्रकार का इस आपको सर्च बोक्स दख़ेगा सर्च बोक्स पर आब क už उनि और सीक कर कद़ें जैसे मानलों माहराह.. क्रास्थो इस ऐलो आपको मिल जाएगी जैसा आब देख भो रहे हैं यह तो रिक्यार्मेंट के बारे में बता रखाया है ठीक है आपको यूनिवर्शिटी से रिलेटे सारी की सारी इंफ्रमेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी अब बात करते हैं अपने एक्जाम की डेट की टाम टेबल के बारे में तो यह देखिए फाइनल एरे एक्जाम्स ठीक है महराष्ट में अक्टॉमर में ओनलाइन हो सकते हैं वीशियो दाले परिक्षा हैं महाराष्ट में अक्टॉmber में आपके उनलाइन प्रिक्षा हो सकते हैं और ज़्यादा इंफरमेशन आपको नीचे बता भी देता हूँ मैं यह देखिए महाराष्ट में फाइनल एर की प्रिक्षा है अक्टॉmber तक के लिए आगे बढ़ाई जा सकते हैं प्रिक्षा को अक्टूम्बर में आयजित कराय जाने की संभावना है Times of India की रिपोर्ट में सुत्रों के हवाले से का गया है कि इन प्रिक्षा का पेपर बहु विकल्पी प्रस्थों का होने वाला है महराष्ट सरकार अंतिम पर से नहीं लास्ट सेमेस्टर के चात्रों की प्रिक्षां के लिए अपने नए गाइडलेंस भी जल्दी जारी कर सकती है इस समंद में रहिवार को वाइस चांसलर समीती की एक बेटक होई थी और समीती की चाचा के बाद आज सोंबार को राज्जे सरकार को अपने रिपोर्ट सोपना है मुंबई यूनूट सिटी के सुत्रों के नुसार ऐसे काफी ज़्यादा संभावना है कि पैनल फाइनल एर की परिक्षाइं ऑनलाइन मोट से कराने का सुजाओ दे सकता है साथ वीशिव दाले से कहा जा सकता है कि वे ऑनलाइन परिक्षाइं की त्यारी के संभण में कॉलेज प्रिंसिपलों से बात करें इसके लावा अंकों का वेटेज भी घटाया जा सकता है एए पेपर सो अंकों का और एए घंटे का क्या जा सकता है रिपोर्ट की अनुसार वीशुद दाले को अभी ऑनलाने प्रिक्षा कराने के लिए त्यारी करनी होगी ऐसे में 30 सित्मबर से पहले प्रिक्षाई कराने जाने की समाना बहुत कम है क्योंकि राज्य के उस सिक्षा और तक्रीश सिक्षा मंत्री पुदे सामन्द ने केंदर सरकार की अनलोग आइडलाइन्स पर भी सवाल उठाये उन्हें ने काया कि जब 30 सित्मबर तक इसको पुलिस बंद रहेंगे फाइनल लिए प्रिक्षाई कैसा यजित कराई जाईगी ऐसे इस्तिति में राज्य सरकारे और चातर क्या कर सकते हैं तो उनका मान नहीं है यह कि 30 सित्मबर से आपके एक्जाम नहीं होगी एक्जाम जो आपके अक्टॉम्बर में आपके जो एक्जाम में वो करवाई जाईगी वो भी अक्टॉम्बर में आपके जो एक्जाम में वो ऑनलाइन तरीके से करवाई जाईगी आपका जो time period रहने वाला है वो एक घंटे का रहने वाला है और आपका जो क्यूसन पेपर का जो total marks है वो 100 marks का होने वाला है ठीक है और इन्होंने जो important news बताई वो आपको बने बता भी जिता हूँ आपको बता दे कि यूजी सी की guidelines के अनुसार यूजी दाले को 30 नमबर तक final year की प्रिक्षाय आयोजित कराना है सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने फैसले के प्रिक्षाय के आए कि राजित चाहे तो प्रिक्षाय आगे बढ़ा सकता है लेकिन इसके लिए यूजी सी से बात करना होगा साथ यह भी का है कि यूजी सी के नियम के नुसार बिना प्रिक्षाय के चात्रों का result नहीं किया जा सकता इक्षाम जो आपके अक्ट।मर में होने वाली है कितने अक्ट।मर سے होने वाली है अभी तक उनुने एक्षाम डेट के बारे में नहीं मताया लेकिन आपकी जो एक्षाम में होने वाली है ठीक है अगर और फिर भी अगर कोई official news निकल के आती तो हम आपके सामें information जरूर लिके आएंगे और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please वीडियो लाइक कर दीजिए दोस्तों के साथ जाद जाद साथ share कीजिए ताकि वो भी इस information को देख सके आज के लिए पनाए काफे मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद